Friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, amrit ManThan के अपकमिंग एपिसोड में आप क्या देखेंगे उसे जाने से पहले ही चलिए मैं आपसे कहती हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा आप नए हैं तो। तो स्टार्टिंग में ही दिखाएंगे कि जो है अमृत को पता चल चुका है कि नहीं निमृत है। इससे काफ़ी जन अमृता शॉक्ड हो जाती है। तभी वहाँ पे युग आ जाता है और कहता है कि देख के फ़ोन नहीं उठा सकती थी क्या, मेरा फ़ोन वापस करो। फिर वो कहता है अमृत से, पागल हो गई हो क्या, दिमाग तो ठीक है ना तुम्हारा। अमृत का फ़ोन अमृत को दे देता है और वो देखता है उसमें कॉल आई हुई होती है, जिसमें वॉचमैन का फ़ोन आया था, क्या कहा उसने, वो अमृत से पूछता है। तो अमृत कुछ नहीं बोलती है। फिर वो पूछता है क्या कहा बताओ, तो वो कहते हैं कि वो उसका नाम है निमृत, निमृत मलिक। तो युग सोचता है कि ये ये कौन है आ, निमृत मलिक, क्योंकि वो तो जानता ही नहीं है निमृत मलिक कौन है। तो वो सोचने लगता है। कहते हैं कि ओबराय जो है कंप्यूटर चेक कर रहे होते हैं, उसमें देखते हैं कि ये कंप्यूटर लास्ट टाइम उस बार यूज़ किया गया था जब यहाँ से युग को कुक बन के आया था तब पकड़ा गया था। तो वो सोचता है यानी कि उसको सब कुछ पता चल गया। मैं कहूँ कि ये युग जो है मिस्टर ओबराय से पूछताछ क्यों कर रहा था, ओ my God. तभी वहाँ पे नताशा आ जाती है। कहती है पापा you okay, आप ठीक तो हैं ना? ओबराय कहते हैं हाँ बेटी सब ठीक है। नताशा कहती है पापा कुछ प्रॉब्लम हो तो मैं मदद कर सकती हूँ आपकी। क्या बात है पापा? तो मिस्टर ओबराय कहते हैं बेटे सही वक्त आने पे मैं सब कुछ बता दूंगा तुम्हें, don't worry, take care of it. फिर दोस्तों आगे दिखाते हैं कि यहाँ पे अगम जो है वो बहुत परेशान होता है क्योंकि उसने नताशा पे हाथ उठाया होता है, इसलिए वो अपने आप को तकलीफ़ दे रहा होता है। सोचता है कि मैं तो नताशा से प्यार करता हूँ और मैंने उसके ऊपर हाथ उठाया, उसको बहुत बुरा लग रहा होता है। नताशा की बातें सोच सोच के वो बहुत दुखी हो रहा होता है कि उसने ऐसे ऐसे कहा था और उसको हाथ नहीं उठाना चाहिए था, लेकिन फिर भी उसने उठा दिया क्योंकि अमृत की वजह से उसे करना पड़ता। फिर वो अपनी माँ से कह, उनकी माँ देख लेती है वो हाथ को हाँ पहुँचा रहा होता है, तो कहती बेटा ये क्या कर रहे हो। तभी वो कहता है ये हाथ नताशा जी पे उठाया क्योंकि उन्होंने निमृत जी के लिए प्यार मेरा झूठा बताया, इसलिए मुझसे ये हो गया माँ, लेकिन अब मैं क्या करूँ माँ, क्यों माँ, क्यों होता है ऐसा मेरे साथ। एक तरफ तो मैं निमृत जी के प्यार के लिए अपना दावा करता हूँ कि मैं उनसे बहुत प्यार करता हूँ और दूसरी तरफ ही मैं नताशा जी के ओर खींचा चला जाता हूँ। क्यों माँ, क्यों होता है ऐसा। और आज मैंने उन पे हाथ भी उठाया। माँ, मेरा खुद पे कोई जोर नहीं चल रहा है, मैं क्या करूँ माँ। तभी अगम कहता है अपनी माँ से कि माँ निमृत जी के लिए मेरा प्यार सच्चा भी था या नहीं, कभी-कभी तो मुझे ये शक होने लगता है। लेकिन यही सवाल जब नताशा जी ने उठाया तो मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ माँ, ये दर्द, ये तकलीफ़, मैं इसी के लायक हूँ माँ।
मैं इसी के लायक हूँ माँ। मेरा दिल तो सिर्फ निमृत जी के लिए धड़कता है, लेकिन अब ये नताशा जी से भी प्यार करता है। ये क्या हो रहा है माँ? मुझे कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है माँ। मुझे लगता है, मुझे ऐसा लगता है कि मैं पागल हो जाऊँगा माँ, मैं पागल हो जाऊँगा माँ। भी अगम की माँ कहती है अगम से, कुछ नहीं होगा मेरे बच्चे। वो कहता नहीं माँ मैं पागल हो जाऊँगा। वो कहती नहीं बेटे कुछ नहीं होगा। अगम बहुत ज़्यादा परेशान हो गया है, उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या करें। फिर दोस्तों आगे दिखाते हैं कि इधर नताशा जो है परेशान हो रही होती है, उधर अगम की माँ कहती है कि बेटा काश मैं तुम्हारी तकलीफ़ दूर कर पाती। इधर नताशा कहती है कि माँ मैंने उनकी तकलीफ़ मिटाने के लिए ही ऐसा किया। तो कहती रिपन कहती हैं कि बेटा ऐसा करने से तुम्हें क्या मिल गया। कहा नताशा कहती है अगर माँ मैं ऐसा नहीं करती तो अमृत जो है वो उससे नाराज़ हो जाती है और वो अमृत को बहुत प्यार करते हैं। तभी नताशा की माँ कहती है लेकिन तुम्हारा ऐसे करने से क्या हुआ, तो तुम तो चाहती हो कि वो तुमसे प्यार करें, तो फिर तुम ऐसा क्यों कर रही हो। और माँ अगर अगम ऐसा नहीं करते तो निमृत उनको भला भला कहती और उसका प्यार और उसका विश्वास ही तो अगम की ज़िंदगी में मायने रखता है ना माँ, इसलिए मैंने उन्हें उकसाया माँ। तभी तेज कहता है नताशा से, ओ गॉड नताशा तुम्हें हुआ क्या है। दूसरों को दर्द को समझना और उनके लिए ये सब करना, तुम्हारी इसी अच्छाई की वजह से तुमने इतना भुगता है नताशा, और फिर तुम वही कर रही हो। नताशा तेज से कहती है मेरे दिल ने जो कहा मैंने वही किया तेज जी। तेज कहता है तो फिर अपने दिल पे काबू रखो नताशा, क्योंकि तुमने जो आज किया है वो बहुत गलत किया है। निमृत तभी निमृत कहती है माँ से, माँ मैं क्या करती माँ बताइए, अपने प्यार अपने जज्बातों से बेवफाई तो नहीं कर सकती हूँ ना मैं। मैंने कोशिश की कि मैं अगम से दूर रहूँ, उससे प्यार ना करूँ, लेकिन सच तो ये है कि आज भी मैं अगम से प्यार करती हूँ और उनकी खुशी के लिए मैं कुछ भी कर सकती हूँ। उसके बाद दोस्तों आगे हम देखेंगे कि इधर जो अमृत है वो बहुत शौक हो चुकी होती है, तो रोड पे जा रही होती है। वो सोचती है कि उसने कैसे निमृत को मारा था गाड़ी से, उसको वो सब याद आने लगता है और वो इतनी शौ शौक होती है ना कि वो बिल्कुल भी उसे अपना होश नहीं होता है। वो बस यही सोचती जाती है कि मैंने कैसे मारा था उसको और वो पता नहीं कैसे ज़िंदा हो गई। फिर आगे दिखाते हैं कि अमृत जो है वो जा रही होती है, उसके पीछे से एक गाड़ी आती है और हॉर्न देने लगती है, मगर अमृत तो बिल्कुल होश में नहीं होती, उसको कुछ भी नहीं सुनाई दे रहा होता है। तभी वो गाड़ी वाला पास से गाड़ी निकाल के कहता है मैडम सुसाइड करने का इतना ही शौक़ है तो कहीं और जाके करो, यूँ रोड पे क्यों कर रही हो। पर अमृत वो बातें कुछ भी नहीं सुन पाती है, वो इस समय बिल्कुल भी होश में नहीं होती है, तो वो जा रही होती है। अब वो अपनी पुरानी बातें याद करती है कि कैसे क्या हुआ था, कैसे उसने नताशा ने उससे क्या कहा था, वो सब याद कर कर के एकदम वो सोच रही होती है कि अच्छा मैं पहचान नहीं पाई, लेकिन वो तो निमृत ही थी, इसीलिए वो ऐसा कहती थी।
अगम की माँ अगम से पूछती हैं, बेटा अब तू ठीक है ना? तो अगम कहता है, माँ मैंने फैसला कर लिया है कि अब ये खेल जल्द से जल्द ख़त्म कर दूँगा। अमृत के सामने ये साबित हो गया है कि मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ। बस एक बार एक बार मैं और उसका भरोसा जीत लूँ, उसके बाद फिर नहीं रुकूँगा मैं। इसलिए माँ, प्यार का जितना झूठा दिखा दिखावा कर सकता हूँ उतना कर लूँगा माँ। तो वो तुरंत अगम माँ के पैर छूते हैं। माँ कहती हैं, खुश रहो बेटा। अगम जो है अमृत को फ़ोन करता है। वो सोचता है कि लाओ मैं अमृत को फ़ोन कर लूँ। तो वो अमृत को फ़ोन करता है, पर अमृत जो है उसका फ़ोन नहीं उठा रही होती है। अमृत को बिल्कुल भी होश नहीं होता है कि उसका फ़ोन आ रहा है। तभी वहाँ से एक रिक्शा वाला गुजर गुजर भी रहा होता है, कहता है कि मैम आपका फ़ोन आ रहा है, देख लीजिए। मगर अमृत वो देखती ही नहीं है उसकी तरफ। तो हम सोचता है, फिर वो नताशा को फ़ोन लगाता है। अगम जो है वो फ़ोन करता है नताशा के घर पे। नताशा फ़ोन उठाती है तो नताशा कहती है अगम, तो अगम कहता है हम मुझे अमृत से बात करनी। नताशा कहती है वो तो घर पे नहीं। फिर इधर दिखाते हैं कि कि जो अमृत है वो आ, जाती है जहाँ पे सब ड्रिंक करते हैं वहाँ पहुँचती है और जो है वो ड्रिंक करने लगती है। सारे लोग उसे देख रहे होते हैं कि जहाँ पे सारे जेंट्स हैं वहाँ पे ये क्या कर रही है। वो ड्रिंक करती है वहाँ पे क्योंकि वो थोड़ा ज़्यादा परेशान होती है। और फिर वहाँ पे कुछ और भी लोग होते हैं, उन कुछ गुंडे टाइप के लोग भी होते हैं, उनसे बात करती है। फिर वो वहाँ से जाने लगती है। और फिर दोस्तों आगे दिखाते हैं कि वो काफ़ी गुस्से में होती है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, comment में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।